बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। रमज़ान में fruit chaat खाना सबको ही पसंद होता है, तो आज हम बनाएंगे creamy fruit chaat। जो cream chaat बाहर हम लोग खाते हैं वो घर में नहीं बन पाती है, तो आज हम वही creamy fruit chaat घर में बनाएंगे और इसको बनाना बेहद आसान है। इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लेंगे क्रीम। एक कप मैंने फ्रेश क्रीम ली है। आप जितना बना रहे हो उसके मुताबिक आप क्रीम ले सकते हैं। अब देखें क्रीम जो है इसके अंदर हमें थोड़ा मीठा चाहिए होगा, तो मैं यहाँ पर पिसी हुई चीनी लूँगी। दो खाने के चम्मच लेंगे पिसी हुई चीनी के। अगर आप मीठा ज़्यादा पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं, यानी तीन ले लें। पहले अच्छे से हम चीनी को क्रीम के साथ मिक्स कर लेंगे। बस चम्मच से हमें इसको मिक्स कर लेना है। क्रीम और चीनी को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब इसमें हम डालेंगे फ्रूट। सबसे पहले हम डालेंगे एक प्याली खरबूजा। और कोशिश यही करें कि आप हाथ के हाथ फ्रूट काटते जाएं और इसमें डालते जाएं, क्योंकि अगर आपने फ्रूटों को काट के छोड़ दिया तो ये काले भी पड़ जाते हैं। कुछ फ्रूट ऐसे होते हैं जो काले पड़ जाते हैं। देखिए ये भी खरबूजा है, इसका कलर थोड़ा सा अलग होता है। ये एक प्याली खरबूजा हम ये वाला भी डाल देंगे, क्योंकि चाट कलरफुल ही अच्छी लगती है। तो जो भी आपके पास फ्रूट हो आप वो ले सकते हैं। कोई ऐसी ज़रूरत नहीं कि महंगे वाले फ्रूट लेकर आएँ या कॉकटेल लेकर आएँ, उसके बगैर भी बन जाती है। ये चीकू लिया है, चीकू डाल देंगे। एक प्याली अमरूद डाल देंगे, मिक्स करते जाएंगे। केले डाल देंगे, फ्रूट डालते जाएंगे और मिक्स करते जाएंगे ताकि फ्रूट हमारे काले ना हो। एक प्याली सेब लिया है, ये डाल देंगे और इसको छिलके के साथ ही डालना होगा। एक प्याली स्ट्रॉबेरी डाल देंगे और अच्छे से हमें इनको मिक्स कर देना है। देखिए आधी प्याली मैंने ली है खजूर, अगर आपको पसंद है तो ज़रूर डालिएगा। देखिए हमारी fruit chaat बनके तैयार हो चुकी है। अब इसे हम सर्विंग बोल में निकालेंगे। जो आपको ड्राई फ्रूट पसंद हो आप वो डाल सकते हैं। थोड़े से बादाम डाल देंगे और थोड़े से हम पिस्ते डाल देंगे। आप चाहें तो इसमें किशमिश भी डाल सकते हैं, अखरोट भी डाल सकते हैं और काजू भी डाल सकते हैं। जो आपको पसंद हो वो आप डाल सकते हैं। और ये हमारी मज़ेदार सी creamy fruit chaat बनके तैयार है। बहुत ही टेस्टी बनती है। इसका जायका, इसका फ्लेवर मार्केट की चाट से भी ज़्यादा अच्छा होता है। जो मार्केट में मिलती है ना चाट, उससे भी ज़्यादा अच्छा होता है। और घर में ये बहुत कम बजट में बनके तैयार होती है और इसे पूरी फैमिली खा लेती है।